नमस्कार दोस्तों, pawan Wagh Academy में आपका स्वागत है। class 10th का result, जी हाँ, आज हमारे class 10th का result आ रहा है। बहुत से बच्चों के मन में बहुत सारा डर, बहुत सारी चिंता, बहुत सारा फिक्र, बहुत कुछ है और बहुत से बच्चे बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है कि हमने मेहनत की थी, result अच्छा आने वाला है। लेकिन बच्चों एक बात बता दूं कि ये जो result है, ये result सब कुछ नहीं है। इस result से आपकी ज़िंदगी का की सफलता और असफलता डिसाइड नहीं होने वाली है। बहुत सारे बच्चे एग्ज़ाम का जब result आता है तो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चले जाते हैं और नहीं वो चीज़ें जो करनी है वो कर लेते हैं। होता कुछ नहीं है बेटा, आप अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर लोगे, लेकिन अपने माँ बाप के बारे में सोचो जिन्होंने तुम्हारे लिए बहुत सारे सपने देख के रखे हैं। मैं जानता हूँ बहुत से पेरेंट्स बच्चों से मार्क्स के लिए बोलते हैं कि अब तुम्हें मार्क्स आना चाहिए। उनका अगर देखा जाए तो एज अ पेरेंट उनकी जो अपेक्षाएं आपसे हैं, मैं समझ सकता हूँ कि कभी-कभी अपेक्षाएं बहुत ज़्यादा हो जाती है तो बच्चे बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में आते हैं। लेकिन अगर आपसे आपके पेरेंट बहुत ज़्यादा अपेक्षाएं कर रहे हैं तो आप उनसे अभी बैठ के बात कर लो कि पापा देखो मैंने मेहनत की थी, मम्मी देखो मैंने मेहनत की है, पर अब देखते हैं कितना result आता है। आपको विश्वास नहीं होगा कि मतलब मैं जो भी बात करता हूँ बहुत प्रैक्टिकल बात करता हूँ। मैंने अपनी लाइफ में बहुत प्रैक्टिकली ज़िंदगी को जिया है और मैं बहुत प्रैक्टिकल लाइफ जीता हूँ। मैं बिलीव करता हूँ कि जो लोग मेहनत करते हैं वो आगे ज़िंदगी में हमेशा सफल होते हैं। मैं बिलीव करता हूँ कि कंटिन्यूसली जो मेहनत होती है वो आपको बहुत आगे लेके चली जाती है। मैं बिलीव करता हूँ कि अगर आपने मेहनत करना नहीं छोड़ा है तो आपको कोई रोक नहीं सकता, आप सफल होके रहेंगे। लेकिन सफलता एक मंजिल नहीं होती। तो केवल 10th में अच्छे मार्क्स आने से ज़िंदगी नहीं बदलती। 10th के मार्क्स को कोई पूछता नहीं है, सिर्फ आपके 11th के एडमिशन के समय ये काम में आने वाले हैं, उसके अलावा ये किसी भी काम के नहीं है। तो जो लोग बहुत ज़्यादा टेंशन लेके बैठे हैं, मैं क्लियर कट बता रहा हूँ कि कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं बहुत बड़ा वीडियो नहीं बनाऊंगा, बड़ा वीडियो भी नहीं चाहिए मुझे, मैं सिर्फ अपना मैसेज आप तक पहुंचाना चाहता हूं कि जो वीडियो, जो बात मैं आपको बता रहा हूं इस वीडियो के माध्यम से, उसको सिर्फ समझने की कोशिश करो। बहुत से लोग हैं, बहुत से बच्चे हैं जो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में होते हैं, उनको लगता है पता नहीं मेरा क्या होगा या लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे, दुनिया की पता है सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा है रोग कि क्या कहेंगे लोग। तो क्या कहेंगे लोग को साइड में कर दो। हमारे लिए हमारे माँ बाप से बड़ा कोई भगवान नहीं है। हमारी ज़िंदगी में सबसे बड़ा कौन है तो हमारे माँ बाप है। हमारे माँ बाप से जाके बात करो कि पापा मेरे मार्क्स तो मैंने मेहनत की है, आ सकते नहीं आ सकते, देखते जो भी है, पर प्लीज़ आप नाराज़ मत होना। और कोई नाराज़ नहीं होता बेटा, ठीक है ना। मैं जानता हूँ बहुत से लोगों के रिलेटिव्स, उनके रिलेटिव्स उनको ज़्यादा परेशान करते हैं। बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे थे मुझे कि सर मेरे रिलेटिव्स मुझसे नंबर मांग रहे हैं, पता नहीं उनको मेरे पे विश्वास है या नहीं।
कोई फ़र्क नहीं पड़ता रिलेटिव्स तुम्हारे बारे में क्या सोचते हैं, तुम क्यों सोच रहे हो। देखो लाइफ में एक बात ध्यान रखना, कभी भी खुश रहने का एक नियम है। कोई आपके बारे में क्या सोच रहा है, अगर उसकी सोच, अगर वो मतलब वो आपके बारे में क्या सोच रहा है ये भी आप सोच रहे हो, तो फिर फिर वो उसको क्या काम है, उसको करने दो ना। कोई आपके बारे में अच्छा सोच रहा है अच्छी बात है, बुरा सोच रहा है तो भी अच्छी बात है, क्योंकि आप किसी की थिंकिंग को, किसी की सोच को आप बदल नहीं सकते और बदलने की कोशिश भी मत, कभी मत करना, नहीं तो तुम्हारी ज़िंदगी हराम हो जाएगी। हमेशा ध्यान रखना, लोग कुछ भी है वो कुछ भी बोलेंगे, उनकी तरफ ध्यान नहीं दिया जाता। हमें हमारी लाइफ में सबसे ज़्यादा फ़र्क किन लोगों से पड़ता है? हमारे माँ बाप से। हमारी लाइफ में कहाँ इफेक्ट पड़ना चाहिए? हमारे माँ बाप की बातों से हम पर इफेक्ट होता है, होना चाहिए। किसी और के तीसरे आदमी से बोलने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता यार। अगर तुम सारी दुनिया के बारे में ऐसे सोचोगे, अब जैसे मैं अपने बारे में बताऊँ आपको, मैं तो वीडियो बनाता हूँ, कितने लोग तो मुझे गाली भी देते हैं, तो फिर क्या, तो मैंने बंद कर दिया वीडियो बनाना, मेरे को क्या फ़र्क पड़ता है। मैं उन लोगों के लिए काम करता हूँ जो मेरी वीडियो देख के पढ़ रहा है, तो मेरे को कोई मतलब नहीं बाकी दुनियादारी के लोगों से जो इस तरह की बात करते हैं। तो कभी भी इन सब चीज़ों को बहुत क्लियरली समझ लेना कि लाइफ में, लाइफ में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, तो लाइफ में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे माँ बाप है। तो इस result का, ये result कुछ भी आए, प्लीज़ अपना अपना कुछ भी बुरा मत करना, ऊपर वाले से आशीर्वाद मांगना, result के पहले आशीर्वाद मांगना कि मैंने मेहनत की थी, मुझे पास कर दे या मुझे अच्छे मार्क्स ज़रूर देना, मेरी मेहनत के हिसाब से मुझे मार्क्स देना। और अगर लाइफ में सफल नहीं हुए, अगर पास नहीं हुए या कम मार्क्स आते, कम मार्क्स आते, पास तो सभी हो जाते हैं यार, पास तो ऐसा कोई बंदा है ही नहीं जो पास नहीं होगा। लैंग्वेजेस में देखते हैं तो 105 टोटल लाना होती है, और साइंस और मैथ्स में देखते हैं तो टोटल 70 से ज़्यादा आना चाहिए, तो पास तो हो ही जाओगे तुम, इतनी गिरी हालत तो होती नहीं है। ऐसे देख लिए तो ऑन एन एवरेज हमारे जितने सब्जेक्ट है सबके फुकट फुकट के 20 मार्क्स तो आपको ओरल के मिलने वाले हैं, फुकट ही बोलता हूँ मैं, वो कोई बहुत टेंशन वाली बात नहीं है, स्कूल के हाथ में हो तो देते ही आपको। तो प्लीज़ कोई भी अपने आप को तकलीफ मत देना, सिर्फ मेरी इतनी रिक्वेस्ट है बच्चों, ज़्यादा मैं बोलना नहीं चाहूँगा। result के पहले मैं खुद लाइव आ रहा हूँ, आप मुझसे बात करते रहना, किसी को कोई इशू आता है तो बिल्कुल डिस्कस करो। कल मैं एक नंबर भी शेयर करूँगा आपसे, जिसके ऊपर आप कॉल करके अपने नंबर्स मुझे बता सकते हैं, ठीक है। चलिए, thank you very much, इतना ही बताना था। टेक केयर और सब अच्छा होगा, चिंता मत करो। जय स्वामीनारायण, भगवान स्वामीनारायण सबका अच्छा करेंगे। ओके, थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय महाराष्ट्र, बाय बाय।